तो हम बात करने वाले हैं वीबीए माइक्रो Programming. हमने लास्ट इंट्रोडक्शन क्लास में बताया था कि वीबीए होता क्या है। वीबीए एक Programming लैंग्वेज है जिसकी मदद से आप अपने एमएस office के अंदर में टूल्स को डेवलप कर सकते हैं। अब यहाँ एक कंफ्यूजन दूर कर लीजिएगा कि वीबीए जो है आपका कोई नया software नहीं बनाता है, समझे? वो आपके एमएस office के अंदर कुछ नए टूल्स को डेवलप करता है। क्या करता है? नए टूल्स को डेवलप करता है। किस फॉर्म में? Macros, functions and user form के रूप में। मैक्रोस जो कि एक ऑटो पायलट होता है जो आपके स्टेप्स को फॉलो करता है, फंक्शंस फॉर्मूले होते हैं और यूजर फॉर्म इंटरफेस होता है जो कि हमने लास्ट क्लास में आपके साथ डिस्कस किया था। I hope ये आपको सारी चीजें याद होगी और समझ गए होंगे।
हम्म।
आगे बात करते हैं कि हम वीबीए माइक्रो Programming आखिर में है क्या, क्या बेनिफिट्स है, किसके लिए यूज कब करेंगे और करने से पहले क्या प्रिपरेशन करेंगे, इसके बारे में एक बार नॉलेज ले लेते हैं। तो सबसे पहले जानिए कि वीबीए हमारा ऑटो पायलट है, मतलब कि किसी काम को तुरंत करने के लिए। तो तुरंत मतलब क्या? तो चलिए एक छोटा सा माइक्रो आपके सामने बनाते हैं। हालांकि Programming आपको समझ में नहीं आएगी, बस आप ये समझिएगा,
ये ये एड्रेस पठा मिस्टर ध्रुव ଆଉ ସେ।
तो आप बस ये समझिएगा कि आखिर इसका बेनिफिट्स क्या होता है, मतलब सीखने के बाद क्या इस्तेमाल करेंगे, बस इस अटेंडेंस इसको आप देखिए, क्योंकि कोडिंग तो अभी सिखाया नहीं मैंने आपको, तो मुझे लगता है कि आपको अभी कोडिंग समझ में आएगी। तो मैंने सिंपल सा कुछ नहीं किया हुआ है कि हमने आ, चार पांच सीटों पे data का हमने रख दिया हुआ है, ठीक है। अब चार पांच सीट हो सकते हैं या चार पांच फाइल हो सकते हैं या उससे ज्यादा सौ दो सौ हो सकते हैं। अब मेरा काम क्या है, इन सारे data को एक के नीचे एक के नीचे एक के नीचे एक के नीचे कुलेट करना। क्या काम है? सारा data को एक के नीचे एक के नीचे एक के नीचे कुलेट करना। अगर मान लीजिए चालीस सीट हुआ तो आपको कुलेट करने में दस से पंद्रह मिनट का टाइम, उससे ज्यादा, पंद्रह मिनट बहुत कम हुआ, लेकिन उससे भी ज्यादा आपको आधे से एक घंटे का टाइम लग जाएगा। लेकिन सबसे बड़ी बात है एरर। हो सकता है कि कोई सीट आप मिस कर दो या कोई फाइल मिस कर दो या किसी को डबल टाइम कर दो, समझ गए? तो मतलब कि पेस्ट करने के बाद फिर पंद्रह से बीस मिनट आपको चेक करने में लगेगा कि आपने सही कि नहीं किया है, नहीं किया है। और चेक करने के बाद भी थोड़ी सी मन में शंका होगी, किसी ने बोल दिया कि यार तुमने तो गलत कर दिया, तो आप आ, गलत हो गया, कैसे गलत हो गया, एक इस तरह से आप हो गए कि शंका रहेगा कि सच में गलत हो गया। लेकिन जब ये काम माइक्रो करेगा तो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ करेगा। कोई बोलेगा यार गलत हो गया तो साफ बोलेगा गलत नहीं हो सकता, समझे? जैसे हम अगर राशन की दुकान में जाते हैं और राशन वाला आपके सामान का जोड़ घटाव मैनुअली कर देता है, तो आपके मन में शंका होता है कि यार इसने गलत किया होगा, फिर आप मोबाइल निकाल के कैलकुलेटर से चेक कर लेते हैं। लेकिन यही चीज वो कैलकुलेटर से किया होता है या Computer जनरेटेड स्लिप निकाल के देता है, तो आप आंख मूंद के बस टोटल देखते हैं, आप नहीं देखते कि किस सामान का कितना हुआ क्या क्या हुआ, उसको जोड़ते नहीं है। क्या बोल रहा है सर?
करेक्ट।
क्योंकि आपको system पे ट्रस्ट होता है कि इसने ऑटोमेटिक Computer जनरेटेड पर्ची निकाली है या कैलकुलेट से कैलकुलेट किया है, तो गलती नहीं किया होगा, सही है। बट वही चीज वो मैनुअल हाथ से करेगा, जैसे लाला जी पहले करते थे, उसमें हमें शक होता था, कम से कम दो बार हम खुद से चेक करते थे कि सही है गलत है।
हम्म।
सेम थिंग आपका यहाँ भी होगा कि आप अगर मैनुअल करते हैं तो हमेशा आपको जब कोई कहेगा गलत है तो आपको कॉन्फिडेंस नहीं रहेगा कि सही में गलत, सही है या गलत है, आप कंफ्यूज रहोगे और फिर से रीचेक करोगे, और एक बार नहीं कई बार चेक करोगे, तब जाके बोलोगे कि नहीं नहीं ऐसा नहीं है, मैं चेक किया गलत नहीं है। लेकिन जब इसी चीज को Computer वीबीए Programming के थ्रू होगा तो आप एक बार भी चेक नहीं करेंगे, आपके अंदर कॉन्फिडेंस होगा कि ये ऑटोमेट हुआ है। इसीलिए भी Programming ऑटोमेशन इंपॉर्टेंट इसीलिए होता है, समझे?
राइट है।
अब बात करते हैं इसको हम कैसे करें। तो हमने वीबीए Programming को खोला है और मैं एक काम करता हूँ, टू स्क्रीन कर देता हूँ यहाँ पे। तो हमारा काम क्या है कि सारे शीट का जो data है उसको हमें data शीट में डालना है, और हमने यहाँ डेवलपर में जाके Visual Basic पे क्लिक किया और यहाँ से इंसर्ट करता हूँ मॉड्यूल और इस पर Programming लिखते हैं। अब मॉड्यूल में क्यों लिखते हैं हम सब पे डिस्कस करेंगे। हमने कॉपी टी के नाम से बना लिया। सबसे पहले चले जाते हैं यहाँ पे शीट्स, यहाँ four I equal to चले one two sheets dot count minus one next I, और यहाँ पे होगा sheets I dot select range A one dot current region dot copy sheets data जिसे पेस्ट करना है हमें। अब सिंपल सा देख रहे हैं, इंग्लिश लैंग्वेज है, तो Wording है नहीं, और मोस्टली रिलेट कर रहा है आपके Excel के फीचर से।
Yes sir.
जैसे शीट्स समझ में आया, data data नाम का शीट है, एक्टिवेट तो जा रहे हैं क्या,
Yes sir, yes sir,
range ए पैंसठ हजार, हम ए पैंसठ हजार पे जाएंगे एंड मतलब कि लास्ट में ऊपर की तरफ dot offset one comma zero dot paste special, simple है।
सिंपल है।
यहाँ पे एम एस जी बॉक्स में लिख दिया जॉब, जो मैसेज देना चाहते हैं जो लास्ट में देता है ना। अब देखिए हमने सिंपल सा Programming लिखा। अब मुझे जाना है अपने डेटा शीट के ऊपर और यहाँ से अब बोलिए
बट सर एक एक चीज जो है, हमने जो कॉपी करा रेंज ए वन, ठीक है ना, तो that means हमारा जो column number row number one है, सो बेसिकली that is वो तो सारे ए,
नहीं, A one dot current region, हमने आपको कल की क्लास बताया था ना करंट रीजन क्या होता है, कंट्रोल ए,
नहीं कंट्रोल ए दो, एक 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 बार sheet one, sheet two, sheet three कोई भी एक सीट में आओगे सर।
ठीक है,
सो ये जो नेम जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून, ये कॉपी होगा, सिलेक्ट होगा या नहीं होगा?
पहले कंट्रोल ए करके कॉपी करेगा,
हाँ मैं यही बोल रहा था। ये जब कॉपी होगा, जो data data जो सीट है सिलेक्ट करेगा, वहां पे जो पेस्ट होगा, सो एवरी टाइम हमारे पास जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून जो है, ये जो हेडर है, हेडर एवरी टाइम कॉपी हो रहा है।
हाँ आएगा, बता देता हूँ, कर देते हैं, अभी तो बस सिंपल बता रहे हैं ना सर।
अच्छा अच्छा अच्छा,
अब यहाँ पे मैंने इसको रन कर दिया, और कभी भी ऑटोमेशन हम लोग करते हैं ना स्टेज बाय स्टेज करते हैं,
okay okay, got it got it.
तो एक बार स्टेज हमारा पूरा हो गया कि हमने उसको कॉपी पेस्ट कर लिया, राइट।
Ji sir.
अब आप बोलते हैं कि नहीं नहीं हेडिंग आना, हेडिंग नहीं आना चाहिए, तो हम यहाँ एक हेडिंग रख के बाकी data डिलीट कर देते हैं, और हेडिंग हटाने के लिए हम यहाँ कोड डाल देंगे।
हम्म
तो जो कोड डालेंगे आपका Computer काम करेगा। तो मैंने यहाँ पे डाल दिया active cell dot entire row dot delete. अब देखिए क्या होगा, मैं इसको अब इसको वन बाय वन भी रन कर सकता हूँ। डिबग के अंदर एफ एट होता है, एफ एट प्रेस किया, अब देखिए यहाँ पे F eight F eight sheet पे गया, कॉपी किया, ठीक है, data पे आया, पेस्ट किया, और एक्टिव सेल अभी एक्टिवेट कौन सा ए टू है जो पेस्ट हुआ है, उसकी पूरी रो को उसने क्या किया, डिलीट कर दिया।
हम्म हम्म हम्म
ओके,
जी सर,
वापस सीट टू पे कॉपी किया, यहाँ आया, यहाँ पे पेस्ट करेंगे।
वेरी गुड, ठीक है।
तो ये अब आपका <clears throat> automatically क्या कर रहा है कि जब आपके पास दस सीट है या सौ सीट है या सौ फाइल है, फाइल होगा तो फाइल के अकॉर्डिंग करना पड़ेगा, वो आपका data को कॉपी पेस्ट कर देगा।
एक बार वो ऑफसेट वाला जो है, ऑफसेट फंक्शन तो पता है, बट एक बार इसको एक बार समझाओगे ये रेंज?
आने के लिए होता है, ये बताऊंगा सर, मैंने क्या बताया, कोड पे ध्यान अभी मत दीजिए, अभी ध्यान दीजिए क्या
अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है। हम्म,
बोला ऑफसेट ही क्यों, आप बाकी एंटायर रो क्यों लिया हमने, हम सिर्फ एक्टिव सेल डॉट लीड क्यों नहीं किए, बहुत सारी चीजें है ना सर।
हम्म, ठीक है ठीक है ठीक है।
बहुत सारे क्वेश्चन बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं सर, एक फोल्डर में फाइल्स के रूप में तब क्या करेंगे, सीक्वेंस जैन टू जून है, हो सकता है कि जून पहले हो जनवरी
हाँ ठीक है ठीक है।
It was just example.
बाद हो। तो जस्ट मैंने एक्सप्लेन किया कि आप किस तरह के ऑटोमेशन करें। अब यहाँ पे मैं कॉम्प्लिकेटेड माइक्रो फंक्शन लिख दूं तो सर आप बाकी चीजों को भूल जाएंगे, इसी पे ध्यान दें,
नहीं नहीं, got it got it got it
ठीक है। तो फिलहाल इसको स्किप कीजिए कि आखिर है क्या। आपने देखा कि आपने मैंने एक मैक्रो बनाया जो कि कई सारे शीट्स के data को कुछ ही सेकंड में एक के नीचे एक के नीचे कॉपी पेस्ट कर देता।
अच्छा, यहाँ पे sir I have one question कि अगर यहाँ पे शीट्स, नंबर ऑफ शीट्स जितने भी होंगे ये सबको ले लेगा, ये हमने कहीं मेंशन किया था कोड
कर दिया।
हाँ हाँ हाँ,
में?
शीट जस्ट काउंट है ना,
सीट डॉट काउंट था ना, आप बढ़ा के देख लीजिए ना, मैंने सीट फाइव सीट सिक्स कर दिया, एक सीट बढ़ा दिया, देखिए,
हाँ,
ठीक है, पांचवा सीट को दिया होगा, मेरा छियासी है ना, छियासी है
ओके, मतलब इसी फाइल में जितने भी शीट्स होंगे उनको ये कर देगा कॉपी।
जी हाँ, ठीक है। तो माइक्रो भी दो तरह के होते हैं, फुल्ली ऑटोमेशन और सेमी ऑटोमेशन। अब डिपेंड करता है आपको कि आपका इनपुट क्या है। इनपुट अगर ऑर्गेनाइज है, आपका आउटपुट सिस्टमैटिक है, तो आप फुल्ली ऑटोमेट कर सकते हैं। बट आपके पास data कॉम्प्लिकेटेड है, data और ये नहीं है, इम्प्लीमेंट नहीं है। अब जैसे कि अभी मुझे पास एक यहाँ से क्या बोलते हैं साउथ अफ्रीका या फिर न्यूजीलैंड है, वहीं से एक हमारे पुराने स्टूडेंट थे, उन्होंने मुझे एक आ, फाइल भेजा टेक्स्ट, बोला सर इसको अरेंज करने का कुछ ऑप्शन बताइए। मैंने उस फाइल को यहाँ पे इंपोर्ट करते किया, टेक्स्ट फॉर्मेट में था। अब यहाँ पे कोई system ही नहीं है, अब कैसे अरेंज होगा? तो ये आप हाँ तो मैनुअली नहीं कर सकते आप,
मतलब कंट्रोलर कुछ नहीं है।
समझ रहे ना। अब देखिए ऑर्डर बाय ये आ गया कस्टमर नेम, ये होता है रिपोर्टिंग लेवल हो गया, ये कॉन्टेस्ट बुक हो गया, बैलेंसिंग टू हो गया, ये आ गया date, a invoice, collection, age, दिख रहा है आपको। अब इसके नीचे data है, data भी देखिए किस फॉर्मेट में है।
जी
तो फिर यहाँ पे आ जाता है रिपोर्टिंग लेवल।
हम्म
अब देखिए यहाँ पे जो कस्टमर नेम गायब है, कस्टमर नेम यहाँ आ गया,
हम्म,
समझे।
हाँ जी सर, मतलब not अरेंज्ड, अरेंज्ड नहीं है।
सेम फॉर्मेट में नहीं है।
ये data ही नहीं है, बेसिकली इन्होंने नोटपैड पे डाउनलोड किया हुआ है, प्रिंटिंग फॉर्मेट में दिया हुआ है। इसको करना तो मुश्किल है ना सर,
जी सर।
ये मुश्किल है, बहुत मुश्किल है करना, क्योंकि इसमें कोई सीक्वेंस ही नहीं है, कोई कंडीशन ही नहीं है, समझ गए।
जी सर।
अगर मान लीजिए इसको सेलेक्ट करके हम टेक्स्ट टू कॉलम भी करते हैं तो भी सही से अरेंज नहीं होगा, समझे।
जी सर।
तो data का फॉर्मेट जैसा होगा उसी तरीके से आपका वीबीए वर्क करेगा। तो आपने देखिए दो सिचुएशन होती है वीबीए के इस्तेमाल करने के लिए। पहली सिचुएशन होती है रिपीटेड जॉब, ऐसा काम जिसको आपको बार बार करना, समझ गए, ऐसा काम जिसको आपको बार बार करना।
करना पड़ता है।
अब ऐसा थोड़ी है कि बॉस ने एक छोटा सा रिपोर्ट बनाने के लिए दिया जो कि पिवट टेबल से आप कुछ ही सेकंड में या मिनट में बना लेंगे। ये पहली बार आपसे दिया है, हो सकता है कि इन फ्यूचर में पूछे ना पूछे पता नहीं। अब उसके लिए आप लगे रहे Programming करने, ये तो बेवकूफ़ी नहीं होगी, क्योंकि Programming करेंगे तो आपको Programming करने के स्टेप को फॉलो करने पड़ेगा।
Right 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 sir.
पहले आपको प्रॉब्लम को एनालाइज करना होगा, फिर प्रॉब्लम को आपको एल्गोरिथम बनाना होगा, फिर कोडिंग करनी पड़ेगी, फिर टेस्टिंग करना पड़ेगा, कहीं एरर आया तो रीकोडिंग, रीटेस्टिंग, then apply करना होगा। टेस्टिंग आपको करते समय अलग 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 तरह के data डालने होंगे, क्या तब फाइनल होगा ना Automation.
Right.
तो ऐसा काम जो बार बार आपको करना होता है उस पर आप वीबीए Programming का इस्तेमाल करें।
राइट है सर।
या लेंदी वर्क कि एक ऐसा काम आया जो कि करना आपको एक ही बार है, लेकिन it's very complicated, manually है, मतलब कि बहुत ज्यादा संख्या में। जैसे कि एग्जाम्पल में मैं आपको बताता हूँ कि मैंने यहाँ पे लिख दिया पोस्ट, ये मान लीजिए कि हमने एक इंटरनेट से एक data निकालना, समझे, कॉपी किया और Excel सीट में पेस्ट पेस्ट कर दिया सर। अब पेस्ट करने के साथ क्या हुआ कि इसका जो यू आर एल है ना वो चाहिए।
जी सर।
अब जैसे कि यहाँ आपका वेबसाइट का एड्रेस ठीक है, लेकिन ऐसा हो सकता है ना कि एड शॉप इस तरह से होगा, दिख रहा है सर?
जी जी दिख रहा है सर।
अब इसके अंदर जो वेबसाइट है ये आपका ओरिजिनल जो पूरा एक्चुअल लिंक है वो इसके अंदर डाला हुआ है, दिख रहा है? कर्सर डालते दिख रहा है एड्स डॉट
हाँ हाँ जी जी
डॉट कॉम दिख रहा है।
जी
अब मैं इसको एडिट करूंगा और फिर इसकी हाइपरलिंक को यहाँ से लूंगा और इसके सामने पेश करूंगा। सिंपल सा काम है, समझे?
जी सर।
लेकिन आपके पास तकरीबन एक लाख से ऊपर का वेबसाइट लिस्ट है।
हम्म।
अब बहुत स्पीड करेंगे तो एक दिन में हजार से पंद्रह सौ कर पाएंगे, समझ गया सर?
जी सर।
पंद्रह सौ बहुत स्पीड हुआ था, दो हजार हुआ, तो एक लाख को करने में कितना दिन लगेगा सर? एक महीना लग जाएगा।
हम्म।
हाँ ओके। तो इसके लिए क्या करेंगे, इसके लिए करेंगे हम डेवलपर में जाएंगे Visual Basic और यहाँ मॉड्यूल्स। अब यहाँ पे एक फॉर्मूला बना देते हैं, फंक्शन यू आर एल, ठीक है, एन एज ए रेंज, और यहाँ पे लिखेंगे सिंपल सा U R L equal to N dot hyperlink, और यहाँ पे हमने जीरो दे दिया डॉट एड्रेस, ठीक है सर। सिंपल सा हमने एक लाइन का फॉर्मूला लगा दिया। अब देखिए मैं यहाँ यू आर एल का फॉर्मूला अपना खुद का फॉर्मूला बना दिया एम एक में, छोटी सी गलती हो गई, यहाँ पे वन होना चाहिए, ठीक है सर। अब एक लाख होगा या पांच लाख होगा, आपको जस्ट ड्रैग ही तो करना है। तो लेंदी पे हमने देखा कि माइक्रो बनाने में और मैनुअल करने में हमारा टाइम कौन सा कम लग रहा है, जो कम लगेगा वही यूज करेंगे ना सर।
राइट।
अब एक दिन के लिए, और एक दिन आपको office मान लीजिए एक दिन जाना है, उसके लिए आप गाड़ी थोड़ी खरीदोगे।
हम्म।
तो सेम उसी तरह से कोई अगर काम एक दिन का करना है उसके लिए Programming करने की क्या जरूरत है, मैनुअल कर लो। लेकिन एक दिन करना है पर लेंदी है तो इसको वर्क करो, पहले चीज। तो ये हो गई हमारी पहली कंडीशंस कि रिपीटेड जॉब और लेंदी जॉब, जिसपे हम माइक्रो का इस्तेमाल करेंगे। दूसरा, इसमें हम बात करते हैं कि किसके लिए करेंगे। देखिए क्या होता है कि बाय डिफॉल्ट आपका माइक्रो माइक्रो सिक्योरिटी यहाँ पे डिसेबल होता है। क्या होता है? डिसेबल।
डिसेबल।
अगर आप मान लीजिए एक फाइल का आपने इस तरह का माइक्रो बनाया और आपने सौ लोगों को भेज दिया, तो आपको पता नहीं कि सौ लोगों के सौ जो भी है क्या वो आपके इससे फैमिलर है, मतलब माइक्रो से फैमिलर है। अगर उसको माइक्रो ना पता हो तो समझना है सर। फाइल ओपन करते ही उसके यहाँ दिखाएगा security alert, please enable macros.
हम्म।
समझ में आया तो अनेबल कर लेगा, ना समझ में आया सीधे फोन करे, यार फाइल में तो वायरस है तुम्हारा, सिक्योरिटी अलर्ट दिखा रहा है। फिर आप समझाओगे कि यार ये माइक्रो
हाँ।
हम्म।
कुछ कोडिंग किया हो, कैसा कोडिंग किया यार, हैक तो नहीं कर लोगे, मैं दिक्कत तो नहीं हो जाएगी। तो आपको उनको ट्रस्ट में लेना पड़ेगा। तो इतनी सरदर्दी क्यों करेंगे हम भाई,
हम्म।
हम नॉर्मल मैं Excel फाइल यूज कर लेंगे। तो मैं हर स्टूडेंट को बोलता हूँ कि macro is the last option, not a first option. अब इसका एक और रीजन है, क्योंकि आप जब माइक्रो यूज करोगे तो माइक्रो कंपोनेंट आपका वर्क नहीं करेगा किस पे, वेब पोर्टल पे। आपके मोस्टली एम्प्लॉय जो होंगे, जो ट्रेवल करते होंगे या बॉस होंगे, वो system लेके लैपटॉप लेके बैठ के आपका रिपोर्ट देखे जरूरी नहीं है, वो मोबाइल पे भी देख लेते होंगे
हम्म।
क्या।
राइट।
हम्म।
अब मोबाइल पे तो आपका माइक्रो चलेगा नहीं। तो आप जब फाइल को किसी को भेजते हो तो आप इंश्योर हो जाओ कि जिनको भेज रहे हो वो माइक्रो यूज कर पाएंगे या नहीं। अगर माइक्रो यूज नहीं कर पाएंगे तो क्यों भेजेंगे आप, क्योंकि आपका भेजना तो व्यर्थ हो जाएगा ना फिर। समझ रहे हैं सर?
हम्म।
क्लियर है?
यस।
तो माइक्रो हम उस सिचुएशन में इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो मैंने आपको आज बताया कि माइक्रो कब करना है, रिपीटेड वर्क और लेंथी वर्क किसके लिए करना है, तो करना है आपके जो आउटसाइडर के लिए अवॉइड करना है, और खुद के लिए है तो दबा के करना है, कोई दिक्कत नहीं है। अब बात करते हैं कि उससे माइक्रो स्टार्ट करने से पहले क्या क्या करना चाहिए। सबसे पहले आपका डेवलपर टैब चाहिए। डेवलपर टैब I think आपके पास होगा, नहीं है तो कहाँ करेंगे, फाइल के अंदर ऑप्शंस और यहाँ कस्टमाइज रिबन, ठीक है।
हाँ।
उसके बाद माइक्रो सिक्योरिटी को अनेबल करना है। क्या करना है? अनेबल।
एनेबल।
आपको वन टाइम ही करना है। और माइक्रो लिखने से पहले सेव करना है फाइल को <coughs> माइक्रो अनेबल वर्कबुक में। तो ये गलती हमेशा लोग करते हैं, ध्यान रखिएगा। वो क्या करते हैं, Excel वर्कबुक में फाइल को सेव कर देते हैं, समझे?
ठीक है।
इसलिए फाइल को हमेशा माइक्रो वर्कबुक में सेव करें ध्यान से, और पहले सेव कर लें और फिर कोडिंग शुरू करें, क्योंकि लास्ट में क्या होता है, कोडिंग करने के बाद ध्यान नहीं रहती है और सारा का सारा कोडिंग लॉस्ट हो जाता है।
ठीक।
समझ गए?
ठीक।
हाँ जी सर।
सब समझ में आया सर आपको?
जी सर, जी सर।
हाँ सर।
अब इसमें आगे जो एक बात है वो है कि एक आर्टिकल फिर आपको पढ़ना है, वो है आपका Excel V V A dot com. एक वेबसाइट है Excel V V A dot Excel dash V V A dot com, माफ कीजिएगा, Excel dash V V A dot com. दिख रहा है सर?
दिख रहा है।
हाँ जी।
वेबसाइट मेरा नहीं है ना ना मैं इसको प्रमोट कर रहा हूँ, वेबसाइट मेरा नहीं है ना मैं इसको प्रमोट कर रहा हूँ, लेकिन जब मैं शुरुआती दौर पे जब मैं सीख रहा था तो मैंने इसको बहुत पढ़ा था। इसमें टोटल थर्टी थ्री चैप्टर्स है। जब क्लिक करेंगे ना सर तो फोटो के रूप में, इमेजेस के रूप में बड़े अच्छे से समझाया हुआ है सर। ठीक है सर, समझे सर?
जी सर।
हाँ जी सर।
तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप जो है आज जो है टाइम निकाल के या कल टाइम निकाल के इस आर्टिकल को पढ़ लीजिए, समझे?
ठीक है।
ठीक है सर।
और कल हम बात करेंगे आपके साथ एल्गोरिदम के बारे में, रिकॉर्डिंग माइक्रो और उसको एडिट कैसे करें उनके बारे में, ठीक है। फिर हम परसों से आपकी जो है वीबीए कोडिंग शुरू करेंगे।
ओके.
चलिए तो मिलते हैं कल सेम टाइम सेम लिंक।
ओके सर। ठीक, Same link हम यूज करेंगे ना?
Okay.
जी हाँ,
ठीक है। Thank you sir.
Okay bye.
या bye.
Okay sir, bye.